नमस्कार, अंजू पंकज की रसोई में आपका स्वागत है। तो आज मैं बताऊंगी Veg spring roll की रेसिपी। ये आप बाज़ार से ना लाकर अपने ही घर में तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बनाते हैं Veg spring roll. तो स्प्रिंग रोल बनाने के लिए हमें चाहिए दो कटोरी मैदा, आधा कटोरी अरारोट, पानी। ये सब चीज़ें हमें स्प्रिंग रोल शीट बनाने के लिए चाहिए। स्प्रिंग रोल स्टफिंग के लिए हमें चाहिए एक बड़ा प्याज कटा हुआ, गाजर कटी हुई, शिमला मिर्च कटी हुई, पत्ता गोभी कटी हुई। ये मैंने यहाँ पर नूडल्स लिए हैं, ये मैंने पहले से उबाल के रखे हुए हैं। मसालों में हमें चाहिए काली मिर्च पिसी हुई, लाल मिर्च पिसी हुई, नमक, हरी मिर्च कटी हुई, सोया सॉस और विनेगर। सबसे पहले हम स्प्रिंग रोल शीट तैयार करेंगे। इसके लिए एक बाउल लूँगी मैं। इसमें ये जो दो कटोरी मैदा है ये डालेंगे, आधा कटोरी अरारोट डालेंगे, एक छोटा चम्मच मैं नमक डालूँगी। आप अपने स्वाद के अनुसार इसमें नमक डाल सकते हैं। अब इसमें पानी डालकर एक पतला घोल हमें तैयार करना है। थोड़ा-थोड़ा पानी डालते जाएंगे और इसे घोलते जाएंगे। इस तरीके से इसे हम घोलते जाएंगे। इसमें लम्स बिल्कुल भी नहीं पड़ने चाहिए और इसका हम एक पतला घोल तैयार करेंगे। ये हमारा पतला घोल तैयार हो चुका है। अब हम इसकी शीट बनाएंगे। ये मैंने नॉनस्टिक पैन लिया है, इसे मैंने गैस पे रख दिया है गर्म होने के लिए। अब एक बड़े चम्मच में ये घोल लेना है और इस पैन में फैला लेना है। इस तरीके से सारे में इस घोल को हम इस तरीके से फैला लेंगे। गैस के फ्लेम को हमें कम ही रखना है क्योंकि ये हमारी शीट कम फ्लेम पर ही तैयार होंगी। ये देखिए हमारी शीट का रंग ऊपर से बदल चुका है। इसका मतलब कि शीट अंदर से सिक चुकी है। हमें इसे एक साइड से ही सेकना है और इसे अब हम एक बर्तन में निकाल लेंगे।
इसी तरीके से और सीट भी हम तैयार करेंगे। अब हम दूसरी सीट तैयार करेंगे। इसी तरीके से ये घोल हम फैला लेंगे और कम फ्लेम पर ही इसे तैयार करेंगे हम। इस तरीके से हमें तैयार करना है। अब ये देखिए, ये भी सिक चुकी है। अब इसे भी हम निकाल लेंगे। दूसरी सीट इसके ऊपर रखने से पहले ये सूखा मैदा मैंने इस पर डस्ट कर लिया है। अब इसके ऊपर ये सीट रख लेंगे हम। इससे हमारी दोनों सीट आपस में चिपकेंगे नहीं। इसी प्रकार से हम बाकी की सीट भी तैयार कर लेंगे। ये सारी सीट हमारी बनकर तैयार हो चुकी हैं। अब हम इसकी स्टफिंग तैयार करेंगे। ये मैंने पैन गैस पे रख दिया है गर्म होने के लिए। अब इसमें एक बड़ा चम्मच मैं तेल डालूँगी। तेल गर्म होने पर अब इसमें ये जो कटा हुआ प्याज है, ये डाल देंगे और इसको हल्का सा भून लेंगे। ये देखिए, प्याज हमारी भुन चुकी है। प्याज हमें ज़्यादा नहीं भूननी। अब इसमें ये जो कटा हुआ पत्ता गोभी है, ये डाल देंगे। मिक्स कर लेंगे इसमें। अब कटी हुई गाजर डालेंगे, इसे भी इसमें मिक्स कर लेंगे। शिमला मिर्च ये डाल देंगे। सभी वेजिटेबल्स को हम इसमें मिक्स कर लेंगे। अब इसमें मैं एक छोटा चम्मच नमक डाल रही हूँ। आप अपने स्वाद के अनुसार नमक डाल सकते हैं। एक छोटा चम्मच लाल मिर्च, आधा चम्मच काली मिर्च, एक चम्मच हरी मिर्च, एक छोटा चम्मच सोया सॉस लिया है, ये मैं इसमें डाल दूँगी। एक चम्मच विनेगर है, ये भी इसमें डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेंगे। ये नूडल्स लिए हैं मैंने, ये इसमें हम मिक्स कर लेंगे। ये नूडल्स हमने पहले से ही उबाल के रखे हुए थे, इसे अच्छी तरीके से इसमें मिक्स कर लेंगे।
ये देखिए मिक्स हो चुके हैं। अब इसे हम ढक कर रख देंगे पाँच मिनट के लिए। ये देखिए हमारी फिलिंग अब तैयार हो चुकी है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। स्प्रिंग रोल बनाने के लिए हम ये एक सीट लेंगे। अब इसमें हम ये फिलिंग भरेंगे। दो चम्मच फिलिंग मैं इसमें भरूंगी। अब इसको फोल्ड करेंगे इस तरीके से। ये मैंने दो चम्मच मैदा और दो चम्मच पानी लेकर ये घोल तैयार किया है। ये घोल हम इसके किनारे पर लगाएंगे। इससे हमारा रोल अच्छे तरीके से चिपक जाएगा। साइडों में लगाएंगे अच्छी तरीके से। अब इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे, इधर से फोल्ड करेंगे और इसको हम इस तरीके से फोल्ड करेंगे। ये देखिए हमारा रोल तैयार हो चुका है। अब हम दूसरा रोल तैयार करेंगे। शीट लेंगे, फिलिंग भरेंगे और इसे अब ऊपर से हम फोल्ड करेंगे। इसके किनारों पे घोल लगाएंगे इस तरीके से। अब इसे साइड में से हम फोल्ड करेंगे। अब दूसरी साइड से फोल्ड करेंगे। और इस तरीके से हम इसे फोल्ड कर लेंगे। किनारे हम इसके अच्छे तरीके से चिपका लेंगे। ये देखिए हमारा दूसरा रोल भी तैयार हो चुका है। इसी तरीके से हम सारे रोल तैयार कर लेंगे।
सभी स्प्रिंग रोल मैंने इस तरीके से तैयार कर लिए हैं। अब इन्हें मैं डीप फ्राई करूँगी।
कढ़ाई में मैंने तेल गरम होने के लिए रख दिया है। तेल हमारा गरम हो चुका है। अब इसमें हम ये स्प्रिंग रोल डालेंगे। एक एक करके हम इसमें स्प्रिंग रोल डालेंगे। और इन्हें तल लेंगे।
इस तरीके से सारे स्प्रिंग रोल मैंने डाल दिए हैं। अच्छा ब्राउन होने तक इन्हें हम तलेंगे।
ये देखिए, हमारे स्प्रिंग रोल ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इनको प्लेट में निकाल लेंगे।
ये मेरे स्प्रिंग रोल बनकर तैयार हैं। इन्हें मैंने टमाटो सॉस के साथ सर्व किया है। यदि आपको मेरी यह रेसिपी पसंद आई तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें।